किसान भाई नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देंगे यूरिया के प्रयोग के बारे में और डीएपी के प्रयोग के बारे में। क्या हम इन दोनों के प्रयोग से तालाब में हमेशा ड्यूरिंग कल्चर machli palan के दौरान जितना भी दिन हम machli palan करते हैं, क्या मात्र ये दोनों चीज़ डाल देने से तालाब में अच्छा खासा प्लैंकटन बन जाता है? इसके कितने फ़ायदे होते हैं यूरिया तालाब में डालने के और कितने नुकसान होते हैं। साथ में हम आपको बताएंगे कि बहुत सारे हमारे देश में किसान भाई है जो मिनरल मिक्सचर और ईस्ट पाउडर को नहीं डालते। उन्हें लगता है कि गोबर, सरसों की खली, यूरिया, डीएपी और गुड़ ये सब डाल देने से मछलियों का जो है वो भोजन तैयार हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। वो आधा अधूरा हो गया, यानी कि वो तैयार हुआ ही नहीं। आपने जो डाला है उसमें गोबर डाला है, सरसों की खली डाला है, यूरिया डाला है, डीएपी डाला है, गुड़ डाला है, तो ये सारा चीज़ जो है वो बर्बाद हो जाएगा अगर आप उसमें ईस्ट पाउडर नहीं डालेंगे। आज के इस वीडियो में आपको हम एक तो पहले जानकारी देंगे यूरिया डीएपी के बारे में और दूसरा जानकारी देंगे हम ईस्ट पाउडर के बारे में। इतना सस्ता चीज़ है ये और इतना फ़ायदेमंद, machli palan में सबसे सस्ता कोई प्रोडक्ट है तो वो है ईस्ट पाउडर और काफ़ी अधिक फ़ायदेमंद है। इसके प्रयोग से तालाब में कतला मछली के लिए इतना अधिक जू प्लैंकटन बन जाता है, इतना अधिक रोहू के लिए फाइटोप्लैंकटन बन जाता है, जिसका कोई भी अनुमान आप नहीं लगा सकते हैं। तालाब में बहुत ही तेज़ी से ये जू प्लैंकटन का डेवलपमेंट करता है। तालाब में हमेशा प्लैंकटन बना कर रखना है तो ईस्ट पाउडर के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए और साथ में ईस्ट और मिनरल मिक्सचर हमेशा ये दोनों का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। और जब आप गुड़ डालते हैं, गुड़ सीरा जिसे बोला जाता है, उसे जब आप डालते हैं गोबर सरसों की खली के साथ, तो ईस्ट पाउडर को भी डालना बहुत ज़रूरी है। ईस्ट का काम है जो भी खाद आप ड्रम में डालते हैं, गड्ढे में डालते हैं सराने के लिए, उसको पूरी तरह से ये सराता है, सराने का काम करता है। जब अच्छे से सड़ जाएगा, उसमें छोटे-छोटे उजले-उजले कीड़े बन जाएंगे, तो काफ़ी अधिक मछलियों के लिए फ़ायदेमंद होगा। तीन तरीक़ों से फ़ायदेमंद ईस्ट पाउडर होता है। सबसे पहले तो गोबर खली, सरसों की खली, यूरिया, डीएपी, मिनरल मिक्सचर और ईस्ट पाउडर को मिला देते हैं, तो उससे एक तो काफ़ी तीन चार दिन में ये काफ़ी अच्छे से सरा देता है, उन्हें फर्मेंटेशन लायक यानी कि तालाब में इस्तेमाल करने लायक बना देता है। दूसरी इससे फ़ायदा है, ये एक अलग तरह का कीड़ा बनाता है, उजला कलर का कीड़ा कीड़ा बनाता है, लाखों के संख्या में वो कीड़े होते हैं। आप इसका इस्तेमाल करते जाएंगे, अगर तालाब में रोहू मछली है, कतला मछली है, उन कीड़ों को भी, छोटे-छोटे कीड़े होते हैं उजले उजले, जो तैयार कर देता है ईस्ट पाउडर। बिना ईस्ट पाउडर का कीड़ा तैयार नहीं होगा, एकदम छोटा सूक्ष्म कीड़ा रहता है, लाखों करोड़ों के संख्या में रहता है। जब आप हर दिन एक बाल्टी उसका इस्तेमाल करेंगे तो मछलियाँ उसे पकड़ पकड़ कर खाएँगी। एक तो होगा कि मछलियाँ उसे पकड़ने के लिए तालाब में इधर से उधर हलचल करेंगे, उनसे भी ग्रोथ आएगा और वो जो कीड़ा होगा वो भी काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। तो ये कैसे बनेगा फ़ायदेमंद कीड़ा? तो ये कीड़ा पनपेगा, बनेगा मिनरल मिक्सचर और ईस्ट पाउडर के प्रयोग से। गोबर डालिए पचास के जी एक एकड़ के लिए, साठ के जी, सत्तर के जी एक एकड़ के लिए, पाँच के जी यूरिया, पाँच के जी डी ए पी, एक के जी ईस्ट पाउडर लेना है, एक के जी मिनरल मिक्सचर लेना है, हाफ के जी आपको गुड़ लेना है। इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। पचास के जी गोबर के बदले साठ के जी हो जाए, चालीस के जी हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है। बीस के जी सरसों की खली, दस के जी, पंद्रह के जी भी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप उसको बनाकर उसका प्रयोग कीजिएगा। गुड़ एक के जी के बदले आधा के जी हो जाए या दो के जी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। मिनरल मिक्सचर दो के जी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। सारे फ़ायदेमंद चीज़ें, बहुत अधिक नहीं होना चाहिए, दोगुना नहीं होना चाहिए। जैसे गोबर दो सौ के जी, तीन सौ के जी नहीं होना चाहिए, सौ के जी के अंदर में ही रहना चाहिए। और इसके बाद ईस्ट जब आप एक के जी डालकर सबको मिलाकर सराएंगे एक बाल्टी में चार से पाँच दिन, छः दिन, एक सप्ताह, तो काफ़ी अधिक करोड़ों के संख्या में उजले उजले कीड़े बन जाएंगे, जो मछलियों के लिए काफ़ी अधिक फ़ायदेमंद है। मछलियाँ जू प्लैंकटन, फाइटोप्लैंकटन के साथ साथ इन कीड़ों को भी भोजन के रूप में खाएंगी और काफ़ी अधिक तेज़ी से बढ़वार होगा। बहुत सारे किसान भाई जो कमर्शियल दाना है, जो कि Pangas के ध्यान में रखकर, रूपचंदा को ध्यान में रखकर, उनके एफ सी आर को मेंटेन करने के लिए, उनके ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ाने के लिए बनाया जाता है दाना, फैक्ट्री वाली दाना। लेकिन जब आप I am से रोहू कतला मृगल का फार्मिंग करते हैं तो इसमें प्लैंकटन पर आपको फोकस करना है कि तालाब का पानी हम हरा कैसे रखें, जू प्लैंकटन और फाइटोप्लैंकटन की अच्छी मात्रा कैसे रखें। तो इसके लिए यूरिया की हम बात करें तो बीच में आपको यूरिया नहीं डालना है। बहुत सारे किसान भाई करते हैं कि ऐसे ही लिए एक के दस के जी पंद्रह के जी यूरिया का छिड़काव तालाब में कर दिए, डीएपी का कर दिए, तो फिर इससे आगे नुकसान होगा। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको सरसों की खली, यूरिया, डीएपी इन सबको मिलाना है। ईस्ट पाउडर को मिलाना एकदम नहीं भूले। बिना ईस्ट का आपका तालाब में भोजन बनने वाला नहीं है। बिना मिनरल मिक्सचर के मछलियों का अच्छा ग्रोथ नहीं आएगा। गुड़ भी डालना है उसमें और सबको पानी के साथ मिलाकर छोड़ देना है एक सप्ताह, पाँच दिन, छः दिन। चाहे आप उसमें राइस ब्रान भी डाल सकते हैं, मकई का दर्रा भी डाल सकते हैं, गेहूं का भी, चावल का भूसी भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों ईस्ट पाउडर मंगवाना होगा दिए हुए नंबर पर कॉल करेंगे। मिनरल मिक्सचर मंगवाना होगा दिए हुए नंबर पर आप ज़रूर से ज़रूर कॉल करें।